Delhi-NCR में प्रदूषण का संकट लगातार गहरा होता जा रहा है। प्रदूषण के इस संकट से मौसम का बदलाव Delhi-NCR के लोगों को थोड़ी राहत दे सकता है। ऐसे में ये जानना जरूरी है कि आने वाले दिनों में Delhi-NCR सहित पूरे उत्तर भारत का मौसम कैसा रहेगा। इस पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ है सती देवी जी, मौसम वैज्ञानिक है। मैडम, प्रदूषण तो हम देख ही रहे हैं दिल्ली में चारों तरफ है, एनसीआर में चारों तरफ है, उससे राहत दे सकता है थोड़ा सा मौसम में चेंज आए, कोई बारिश आए, हवा में तेजी आए, वो चीज़ें। क्या कोई ऐसा संकेत मिल रहा है दिल्ली के आसमान से, एनसीआर के आसमान से?
नहीं, अभी तो बारिश का तो इतना ज़्यादा संभावना तो नहीं है। जो सिस्टम वो सब अभी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है तो भी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जा रहे बट उनका ज़्यादा से ज़्यादा असर हो जाएगा वेस्टर्न हिमालयन रीजन में। उसमें भी बहुत आइसोलेटेड टाइप ऑफ एक्टिविटी का ही संभावना है। आप प्लेन्स के बारे में बोलते हैं तो अभी इतना कुछ बारिश का संभावना तो नहीं है।
हम्म, जो आप बता रहे हैं कि ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है, ये कहाँ कहाँ बारिश कर सकता है?
अभी मैं वही पहले बताया वेस्टर्न हिमालयन रीजन, तो जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, यही एरिया में ही उनका अभी ज़्यादा असर है। और उसमें भी अभी जम्मू कश्मीर में दो दिन, आज और कल, बट वो भी आइसोलेटेड टाइप है, वो भी एकदम रीच में, हायर रीचेस में होगा। और हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड एक दिन शायद इतना ही है, उनसे ज़्यादा कुछ रेनफॉल का संभावना अभी नॉर्थ ईस्ट इंडिया में नहीं है।
मतलब ये पहाड़ी इलाकों से आगे जो मैदानी इलाकों की तरफ बढ़ेगा तो वहाँ पर ये कमज़ोर हो जाएगा। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, वहाँ पर बारिश नहीं होगी?
नहीं, कोई संभावना तो नहीं है अभी वहाँ मौसम का, मतलब बारिश का संभावना प्लेन्स में नहीं है।
कब तक?
अभी पाँच दिन का फोरकास्ट हम लोग दे रहे हैं, उसमें नहीं है।
तो बिल्कुल मौसम वैज्ञानिक यहाँ आने वाले मौसम के बारे में जानकारी देते हुए और साफ तौर से ये अनुमान लगाते हुए कि Delhi-NCR सहित पूरे उत्तर भारत में अगले चार पाँच दिनों तक बारिश होने की संभावना दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही है। तो ऐसे में ये कहा जा सकता है कि दिल्ली में प्रदूषण का जो संकट है आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा बड़ा हो सकता है। कैमरामैन मनमोहन के साथ कुलदीप शर्मा, टोटल न्यूज़।